Hello friends, welcome to our channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारी N T A U G C NET paper 1 2020 से रिलेटेड जो Mock Test series है उसके Mock Test 79 के बारे में। इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं जो अब तक के आपके 2020 में मोस्ट इंपॉर्टेंट currentaffairs हैं January से लेकर सितंबर मंथ तक के, उनको हम डिस्कस करने वाले हैं आज की इस वीडियो में, जहां पर ये currentaffairs वन लाइनर होंगे, यानी कि इस वीडियो में हम इन currentaffairs को एक्सप्लेन नहीं करेंगे, बस जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं इन currentaffairs की। आपका जो एग्ज़ाम होना है UGC NET paper 1 सितंबर 2020 में, उसके लिए। और फ्रेंड्स, साथ ही साथ ये हमारी currentaffairs पर लास्ट वीडियो है इस बार के एग्ज़ाम के लिए। और अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें current affairs से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो उनके लिए भी ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। और अगर आप इन क्वेश्चंस की फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ चाहते हैं या फिर हमारे चैनल पर जो भी वीडियोस हैं उनकी फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपने टेलीग्राम में जाना होगा और टॉप पर सर्च करना होगा चैनल का नाम keep learning keep growing. Then वहाँ से आप उस ग्रुप पर क्लिक करके चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और आप ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर हो जाए current affairs से रिलेटेड इस बार के एग्ज़ाम के लिए। हम अपने पहले क्वेश्चन पर आते हैं, जहां पर हमारा पहला क्वेश्चन है, where was the first world solar technology summit in short W S T S held on eighth September 2020, यानी कि 8 सितंबर 2020 को प्रथम विश्व सौर प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? ये आयोजित किया गया था न्यू दिल्ली में। और इस समिट को किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था? इंटरनेशनल सोलर अलायंस द्वारा, इन शॉर्ट आईएसए द्वारा। इसके अलावा where will the third assembly of the international solar alliance take place, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की तीसरी सभा कहाँ पर होगी? ये भी न्यू दिल्ली में होगी इसी साल। और फ्रेंड्स, हम एक और क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं, सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स के बारे में है, जो इसमें conference of the parties in short C O P twenty six U N F triple C के लिए इसका ट्वेंटी सिक्स सेशन ये होना था 9 से 19 नवंबर के बीच 2020 में यूनाइटेड किंगडम के ग्लासगो में, जहां पर इसे 28 मई 2020 को कोरोना पेंडेमिक की वजह से पोस्टपोन कर दिया गया। और अब सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स कब होगा? 1 से 12 नवंबर के बीच 2021 में। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं। Question number second, which is the latest country to signed and ratified the international solar alliance framework agreement, यानी कि वह नवीनतम देश कौन सा है जिसने अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर किए और उनका समर्थन किया है। वो लेटेस्ट कंट्री है जिसने साइन भी किया है और रेटिफाई भी किया है इंटरनेशनल सोलर अलायंस को। उस कंट्री का नाम है people's democratic republic of Algeria.
ये सिक्सटी एट्थ कंट्री है जिसने इंटरनेशनल सोलर अलायंस को साइन भी किया है और रेटिफाई भी किया है। इसके अलावा 1 सितंबर 2020 तक कितनी टोटल सिग्नेटरी कंट्रीज़ हैं इंटरनेशनल सोलर अलायंस की? फ्रेंड्स, हम सिर्फ सिग्नेटरी कंट्रीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, रेटिफाइड कंट्रीज़ के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। तो टोटल सिग्नेटरी कंट्रीज़ कितनी है? टोटल 86 है। और करंट सिग्नेटरी कंट्री कौन सी है? 86th, यानी कि रिपब्लिक ऑफ त्रिनिदाद और टोबैगो। ये लेटेस्ट सिग्नेटरी कंट्री है इंटरनेशनल सोलर अलायंस की। और ये कौन सी कंट्री है? एटी सिक्स्थ कंट्री है जिसने साइन किया है इंटरनेशनल सोलर अलायंस को। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम बात कर लेते हैं, when has India ratified the Paris agreement on climate change, यानी कि भारत ने कब जलवायु परिवर्तन पर पेरिस समझौते की पुष्टि की है? इंडिया ने की थी वन फोर्टी सेवन्थ बर्थ एनिवर्सरी थी जब महात्मा गांधी जी की, यानी कि 2 अक्टूबर 2016 को जब इंडिया ने Paris agreement on climate change की पुष्टि की थी, रेटिफाई किया था। और इंडिया सिक्सटी सेकेंड कंट्री थी, यानी कि बासठवां देश था जिसने इस एग्रीमेंट को रेटिफाई किया था। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, which nation has become the first one in the Arab world to produce nuclear energy, यानी कि कौन सा राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा का उत्पादन करने वाला अरब दुनिया का पहला देश बन गया है? वो नेशन है यूएई, यानी कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, जो अरब वर्ल्ड का यानी कि जो पहली गल्फ कंट्री है जो प्रोड्यूस करेगी nuclear energy. Question number fifth है, Atal ranking of institutions on innovation achievements, in short A R double I A, which institute ranks first in the list of top innovative educational institutions in India, यानी कि A R double I A में भारत में शीर्ष नवीन शैक्षिक संस्थानों की सूची में कौन सा संस्थान पहले स्थान पर है? Atal ranking of institutions on innovation achievements, इसमें टॉप इंस्टीट्यूट है I I T Madras. Question number six है, which city was ranked at the top in the Swachh Survekshan 2020 rankings list, यानी कि स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 रैंकिंग सूची में किस शहर को शीर्ष पर रखा गया? वो टॉप सिटी है स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 की इंदौर। इसके अलावा स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 की रैंकिंग में गंगा नदी के किनारे सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है? वो शहर है वाराणसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, who has approved a 400 million loan for the rejuvenation of the Ganga's river under the Namami Gange programme, यानी कि किसने नमामि गंगे प्रोग्राम के तहत नदी के कायाकल्प के लिए 400 मिलियन ऋण स्वीकृत किया है? इसकी मंजूरी दी गई है वर्ल्ड बैंक द्वारा। क्वेश्चन नंबर एट है, Manodarpan initiative provide support to students for, जो मनोदर्पण पहल है वो प्रोवाइड करती है स्टूडेंट्स को सपोर्ट प्रोवाइड करती है किसके लिए? Their mental health and wellbeing के लिए, यानी कि उनके मानसिक स्वास्थ्य और कल्याण के लिए। और मनोदर्पण इनिशिएटिव को किसके द्वारा लॉन्च किया गया? इसे लॉन्च किया गया रमेश पोखरियाल निशंक द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine now what will be the name of the ministry of human resource development यानी कि अब मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम क्या होगा? अब ministry of human resource development का नाम होगा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन यानी कि शिक्षा मंत्रालय। क्वेश्चन नंबर टेन है who represented India at the sixth BRICS environment ministers meeting यानी कि छठवें ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? इंडिया को रिप्रेजेंट किया sixth BRICS environment ministers meeting में minister of environment forest and climate change Prakash Javadekar ने। क्वेश्चन नंबर इलेवन है prime minister Narendra Modi has inaugurated in Rewa Madhya Pradesh यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रीवा मध्य प्रदेश में उद्घाटन किया है 750 megawatt Rewa ultra mega solar power project का। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है the union cabinet has approved an memorandum of understanding in short MOU on cooperation in environment protection between India and which nation यानी कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और किस राष्ट्र के बीच पर्यावरण संरक्षण में सहयोग पर एक समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है? वो नेशन है भूटान। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है India signed an agreement recently with which nation to boost cooperation in the power sector यानी कि भारत ने हाल ही में बिजली क्षेत्र में सहयोग को बढ़ावा देने के लिए किस राष्ट्र के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? वो नेशन है डेनमार्क। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है which is the first city to have online waste exchange for municipal solid waste यानी कि ऐसा पहला शहर कौन सा है जिसके पास नगरपालिका के ठोस कचरे के लिए ऑनलाइन कचरा विनिमय है? वो सिटी है चेन्नई। और चेन्नई ऐसी पहली सिटी है जिन्होंने लॉन्च किया था ऑनलाइन वेस्ट एक्सचेंज प्रोग्राम को किसके लिए? म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट के लिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है the world's first yoga university outside India has been launched in which country यानी कि भारत के बाहर दुनिया का पहला योग विश्वविद्यालय किस देश में शुरू किया गया है? ये शुरू किया गया है यूनाइटेड स्टेट्स में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है which country successfully phased out most potent ozone depleting chemical H C F C hydrochlorofluorocarbon one forty one B यानी कि किस देश ने सबसे शक्तिशाली ओजोन क्षयकारी रसायन H C F C one forty one B को सफलतापूर्वक समाप्त कर दिया है? ऐसा किया गया है इंडिया द्वारा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है which state disaster mitigation and management centre won the Subhash Chandra Bose आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2020 यानी कि किस राज्य के आपदा शमन और प्रबंधन केंद्र ने सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2020 जीता है?
ये जीता है उत्तराखंड के disaster mitigation and management centre ने। कौन सा अवार्ड जीता है? सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2020। और इसके अलावा अगर हम इंडिविजुअल कैटेगरी की बात करें तो आईपीएस कुमार मुन्नन सिंह हैं, उन्होंने इंडिविजुअल कैटेगरी में ये अवार्ड जीता है। क्वेश्चन नंबर 18 है, under the union budget 2020 the government has allocated how much amount for the education sector, यानी कि केंद्रीय बजट 2020 के तहत सरकार ने शिक्षा क्षेत्र के लिए कितनी राशि आवंटित की है? वो अमाउंट है 99,300 करोड़। क्वेश्चन नंबर 90 है, where is India's first transgender university going to start, यानी कि भारत की पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी कहाँ शुरू होने जा रही है? इंडिया की फर्स्ट ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी स्टार्ट होने जा रही है उत्तर प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर 20 है, who has classified corona virus as a pandemic, यानी कि किसने कोरोना वायरस को विषममारी रूप में वर्गीकृत किया है? ऐसा किया गया है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा, इन शॉर्ट डब्ल्यू एच ओ द्वारा, यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा, जिसने कोरोना वायरस को पेंडेमिक के रूप में क्लासीफाई किया है। क्वेश्चन नंबर 21 है, according to minister of state for Jal Shakti Ratan Lal Kataria, ground water in India is contaminated with which chemical element, यानी कि जल शक्ति राज्य मंत्री रतन लाल कटारिया के अनुसार भारत में भूजल किस रासायनिक तत्व से दूषित है? इंडिया में ग्राउंड वाटर कंटेमिनेटेड है, उस केमिकल एलिमेंट का नाम है यूरेनियम। किसके according? Minister of state for Jal Shakti Ratan Lal Kataria के अकॉर्डिंग। क्वेश्चन नंबर 22 है, as per the International Energy Agency which country is the third largest producer of electricity, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के अनुसार कौन सा देश बिजली का तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक है? वो कंट्री है इंडिया। क्वेश्चन नंबर 23 है, what is India's rank in inclusive internet index 2020, यानी कि समावेशी इंटरनेट सूचकांक 2020 में भारत की रैंक क्या है? इंडिया की रैंक है 46। क्वेश्चन नंबर 24 है, how many Sanskrit universities have been given the status of central university in India, यानी कि भारत में कितने संस्कृत विश्वविद्यालयों को केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया है? टोटल 3 संस्कृत यूनिवर्सिटीज़ को स्टेटस दिया गया है सेंट्रल यूनिवर्सिटी का इंडिया में। और वो 3 यूनिवर्सिटीज़ कौन सी हैं? राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान दिल्ली, जिसकी स्थापना हुई थी 1970 में। देन उसके बाद लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ दिल्ली, इसे स्थापित किया गया था 1962 में। और थर्ड यूनिवर्सिटी है राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ तिरुपति, इसे स्टैब्लिश किया गया था 1961 में। ये 3 संस्कृत यूनिवर्सिटीज़ हैं जिन्हें सेंट्रल यूनिवर्सिटी का स्टेटस दिया गया है।
क्वेश्चन नंबर 25 है, who has been appointed as the ambassador for World Wildlife Fund India's environment education programme, यानी कि विश्व वन्यजीव कोष भारत के पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम के लिए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? उनका नाम है विश्वनाथन आनंद। क्वेश्चन नंबर 26 है, the virtual eleventh Petersberg climate dialogue was co chaired by dash, यानी कि वर्चुअल ग्यारहवां पीटर्सबर्ग जलवायु संवाद किसके द्वारा सह अध्यक्षता किया गया था? इसकी सह अध्यक्षता की गई थी जर्मनी और यूनाइटेड किंगडम द्वारा। इंडिया की तरफ से प्रकाश जावड़ेकर ने रिप्रेजेंट किया किसे? पीटर्सबर्ग क्लाइमेट डायलॉग को। क्वेश्चन नंबर 27 है, which ghastly poisonous gas leak occurred in Visakhapatnam city on seventh May 2020, यानी कि 7 मई 2020 को विशाखापट्टनम शहर में कौन सी भीषण जहरीली गैस का रिसाव हुआ? वो गैस थी styrene gas. Question number 28 है, India was ranked at which position on the global energy transition index 2020, यानी कि वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2020 पर भारत को किस स्थान पर रखा गया था? इंडिया रहा सेवेंटी फोर्थ प्लेस पर ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2020 में। और ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स इसे किसके द्वारा रिलीज किया जाता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा। क्वेश्चन नंबर 29 है, who has taken over as the chairman of the executive board of the World Health Organization, यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? अब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के चेयरमैन होंगे डॉक्टर हर्षवर्धन। नेक्स्ट फ्रेंड्स, हम बात कर लेते हैं कुछ थीम वाले क्वेश्चंस के बारे में, जहां पर क्वेश्चन नंबर 30 है, वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे 2020 का थीम क्या है? इसका थीम है skills for a resilient youth. Question number 31 है, वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे 2020 का थीम क्या है? इसका थीम है बायोडाइवर्सिटी यानी कि जैव विविधता, और इसे किसके द्वारा होस्ट किया गया था? वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे 2020 को इसे कोलंबिया द्वारा होस्ट किया गया था, जहां पर कोलंबिया ने पार्टनरशिप की थी जर्मनी के साथ, यानी कि जर्मनी और कोलंबिया ने इस बार होस्ट किया था वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे 2020 को। इसके अलावा 2019 का थीम क्या था वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे का? बीट एयर पॉल्यूशन, और उसे किसके द्वारा होस्ट किया गया था? 2019 के वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे को होस्ट किया गया था चाइना द्वारा। क्वेश्चन नंबर 32 है, वर्ल्ड वेटलैंड डे 2020 का थीम क्या है? इसका थीम है वेटलैंड्स एंड बायोडाइवर्सिटी यानी कि आर्द्र भूमि और जैव विविधता। 2019 का थीम क्या था वर्ल्ड वेटलैंड डे का? Wetlands and climate change. Question number 33 है, नेशनल साइंस डे 2020 का थीम क्या है?
वुमेन इन साइंस। और 2019 का क्या था नेशनल साइंस डे का theme? Science for the people and the people for science. Question number 34 है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे 2020 का थीम क्या है? Sustaining all life on earth, यानी कि पृथ्वी पर सभी जीवन को बनाए रखना। और 2019 का थीम क्या था? Life below water for people and planet. Next question पर आते हैं, question number 35, world water day 2020 का थीम क्या था? वाटर एंड क्लाइमेट चेंज, यानी कि जल और जलवायु परिवर्तन। 2019 का क्या था थीम वर्ल्ड वाटर डे का? Life below water for people and planet. Question number 36 है, वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल डे 2020 का थीम क्या था? 2020 विश्व मौसम विज्ञान दिवस का थीम था वाटर एंड क्लाइमेट चेंज, यानी कि जल और जलवायु परिवर्तन। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं वर्ल्ड वाटर डे 2020 और वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल डे 2020, इस बार इनका थीम एक ही था। क्वेश्चन नंबर 37 है, अर्थ डे 2020 का थीम क्या है? पृथ्वी दिवस 2020 का थीम है क्लाइमेट एक्शन, यानी कि जलवायु कार्रवाई। क्वेश्चन नंबर 38 है, वर्ल्ड हेल्थ डे 2020 का थीम। वर्ल्ड हेल्थ डे का थीम है इस बार का सपोर्ट नर्सेज एंड मिडवाइफ्स, यानी कि नर्सों और दाइयों का समर्थन। और 2019 का क्या था? Universal health coverage everyone everywhere. Question number 39 है, international day for biological diversity 2020 का थीम क्या है इस बार का? Our solutions are in nature, यानी कि हमारे समाधान प्रकृति में है। ये इस बार का थीम था international day for biological diversity का। और 2019 का क्या थीम था? Our biodiversity our food our health, यानी कि हमारी जैव विविधता हमारा भोजन हमारा स्वास्थ्य। क्वेश्चन नंबर 40 है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे 2020 का थीम क्या है? जर्नलिज्म विदाउट फियर और फेवर। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है question number 41, national technology day 2020 का थीम क्या है? Focusing on rebooting the economy through science and technology. तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की वीडियो। नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी चैनल पर मिल जाएगी। So thank you friends for watching this video.